अभी हम लोग यहां पर L&T Technology Service Limited की अनलीसिस करेंगे और इस अनलीसिस में हम लोग देखेंगे कल के दिन 27 जुलाई को यह क्या अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स और टार्गेट्स हम लोग को दिखा सकता है तो आज के दिन देखेंगे कैल हमने डिसकस किया था अगर यह करेंगे तो इतना बड़ा सैलिंग केंडल अभी तक हम लोगो देखने को नहीं मिला था मतलब यहां पर अच्छे खासे सेलिंग अच्छे क्वांटिटी और यहां यह तक से लिए तक सिर्फ इसी वन गों में आ गया इतना नीचे ठीक है अभी जो हमारे पस ब्रेकाउट ल लेवल है हम लोगों का वो अराउंड यहां पर 3200 के आसपास है ठीक है तो यह हमारे पास ब्रेकाउट लेवल है तो यह अब देखिए यह इसके पास फिर पर जाएगा तो यहां यहां पर बनाएगा यहां फिर यहां पर एक range बनाने लगेगा और इस लेवल को यह respect करेगा ठीक है और इसको break नहीं करेगा लेकिन इसको break करना है तो फिर यहां range बनाने के बाद इसको break करेगा और यह फिर 3150 के आसपस आने की कोशिश करेगा जो कि यहां पर पहली भी यह द कल के दिन यह यहां पर यह आज का जो लो है उसको ब्रेक करेगा तो ज्यादा चांसेस होगा कि एक बार यह 3200 का एक बड़ जो राउन लेवल है 3200 10 20 इसको एक बार टच करके फिर से उपर क्योरी कहीं क्लोजिंग देदे क्योंकि आज के दिन ही बहुत ज़्यादा सेलिंग हो चुकी है तो हो सकता है कल के दिन है यहां पर एक我觉得 candle यह और हम यहां पर बना यहां यह पिरेगी ब्रेकाउट लेवल कि आसपास बना है तो इसलिए यहाँ पे जो कल की उम्मीद है यह चाहिए और नद पना चाहिए वर करोद कीोर ह क्या पैर चाहिए विरिंट हुट अपे ब्रिकंडल लेवल के आसपास इतना बड़ा सब्सक्राइब है तो यहाँ पर यहां पर देखेंगे तोड़ा पीछे भी जा के तो यहां पर देखेंगे यह इसने यह लेवल किया detik करने के बाद यह पहुत ही बड़ा इनदर बना है उसके बाद तीन दिन इसके अंदर है और इसको एक बद और है अगर यहां पर गैप अपनिंग हो जाती है ठीक है यहां पर क्लोजिंग जो मिली है 303 258 के आसपास मिली है लेकिन यह गैप अपन हो जाता है करी यह नहीं नीचे जाएगा मतलब यह फिर जो ले सट्रॉंग रहेगा पाजिट्वीट साइन देगा क्योंकि यह उपर आथ ओपन होता है तो यहां पर वाइड ओपन होगा फिर यह इसको उपर लेके जाने की कोशिश करेंगे ठीक है तो इस बात का हम लोग जान देंगे अगर यह फ्लाट ओपन होता है यहां पर इसी रेंज में कहीं ओपन हो कि नीचे वाल लेवल को ब्रेक करेगा तभी यह और नीचे जाएगा तो और नीचे जाने की जो इसकी चांसे है आज का जो यह इस केंडल का लोगा है वो लगा है 3237 तो 3236 का आ कल के दिन ब्रेक डाउन होगा 32 36 का नीचे की और ब्रेकडाउन होगा तभी यह और नीचे की गिरेगा ठीक है यह लेवल देखिएका 3236 है और इसको नीचे की ओर जो पहला टारगेट होगा हमारा वो बाण 3217 का एंज जो सकेंड टार्गेट होगा हमारा वोगा 3208 का ठीक है जैसे कि मैं बता रहा हूं मुझे लग रहा है यह इसी रेंज में कहीं पे इसको हॉट लेना चाहिए इसी रेंज में कहीं पे इसको सपोर्ट लेकर फिर से डिसाइड करेगा इसको उपर जाना है या नीच की ये उपर के ऊफूर बहुत कम चांसे साई इतना बड़ा केंडल बनने के बाद हो सकता है कल के दिन यह तोड़ा सा और ये तो नाएफ़ ढ़िक यह थोड़ा कम है ठीक है सजाए लेकिं यह एक टू नाइन फाइफ होता है उपर की ओर हम लोग एक टार्गेट एसपेकर क कर सकते हैं तो वीडियो एजुकेशन पपच के लिए तो कोई पसंद आ रही हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक यू वाचिंग दिस वीडियो